राम राम भाई लोग, कई का हाल बा, कैसन बा, सब ठीक बानू। आज तो चला आज के लेक्चर स्टार्ट करल जाओ। तो आज के लेक्चर में हम लोग क्या करने वाले हैं, आज के लेक्चर में हम लोग का मेन मोटिव है जो पाँच दो दो हज़ार सत्रह में जो आया हुआ है इंटर लेवल का पेपर हुआ था, उसके मैथ के कुछ क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे और सारे जो टाइम सेविंग मेथड है, कहाँ हम लोग टाइम बचा सकते हैं उसको हम लोग सीखेंगे। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें भी हम लोग कुछ थोड़ा सा सीखने वाले हैं, इसको सॉल्व करने का मेथड तरीका सीखने वाले हैं। तो देखिए इसमें ऐसा दिया हुआ, तो ये तो इंटू है एक्स का वैल्यू आपको फाइंड करना है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, ये देखिए five fifty five fifty five तो कैंसिल हो जाएगा, पाँच से क्या हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा। अब आपके पास अल्टीमेटली क्या बचा, पाँच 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 चार तो पाँच इंटू ग्यारह। अब ग्यारह का मल्टीपल हमको सीखना है बराबर एक्स। अब केवल इसमें इस क्वेश्चन को लाने का मतलब है केवल ग्यारह का मल्टीपल को खोजना। अब ग्यारह का मल्टीपल अगर है तो देखिए इसमें ग्यारह है, तो सबसे पहला क्या करते थे, पाँच एट पाँच को लिखे एज इट इज. अब इसको इसको ऐड कीजिए, पाँच पाँच दस जीरो एक हासिल, फिर इन दोनों को ऐड कीजिए, पाँच पाँच दस एक ग्यारह, एक हाथ में एक हो जाएगा। फिर इन दोनों को ऐड कीजिए, पाँच पाँच दस एक ग्यारह के हाथ में एक, और जो एक आया उसमें लास्ट वाले नंबर से ऐड कर दीजिए, six double one zero five आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। और एक और चीज़ कर सकते थे, देखिए ये तो डायरेक्ट इतना करना पड़ा, पूरा मल्टीप्लिकेशन करना पड़ा, इतना करना भी नहीं था। जैसे हम लोग क्या कहें, एज इट इज़ पाँच लिखना है, अब फिर इन दोनों को ऐड करना है, पाँच पाँच दस के जीरो हाथ में एक, तो जीरो पाँच लास्ट दो डिजिट होगा, तो जीरो पाँच इसमें है, जीरो पाँच इसमें है। अब देखिए इकसठ सौ पाँच है, अब पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन को ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये छः हज़ार ही आएगा, ये तो सरासर गलत हो जाएगा। अगर पाँच हज़ार है, पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन है, इसको ग्यारह से मल्टीप्लाई करना है तो हमारा ऑप्शन छः हज़ार एक सौ पाँच कभी भी आ सकता है, कभी नहीं आ जाएगा, उससे ज़्यादा वैल्यू आएगा, वो एक कम कर देते हैं, ये डी ऑप्शन गलत हो जाएगा, डायरेक्ट सी ऑप्शन कर दें। इतना ही लिखने के बाद आपको आंसर हो जाएगा। लेकिन एक बार और सीखिए कि आप ग्यारह का मल्टीपल आपको कैसे करना है। ग्यारह का मल्टीपल किसी से भी नंबर है, जैसे पाँच पाँच है, पाँच जैसे वन टू थ्री को ग्यारह से मल्टीपल करना है तो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, तीन को एज इट इज़ लिखेंगे और इन दोनों को ऐड करेंगे तीन दो पाँच, फिर इन दोनों को ऐड करेंगे दो एक तीन, और एक को एज इट इज़ यहाँ पे लिखेंगे। अब इस तरीक़ा से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे देखिए इसको एक बार और कर देते हैं, पाँच पाँच तीन तो पाँच है, इसका ग्यारह से मल्टीपल करना है तो कैसे करेंगे, पाँच को एज इट इज़ लिखेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे पाँच पाँच दस की जरूरत में एक, फिर पाँच इन दोनों को ऐड करेंगे पाँच पाँच दस एक ग्यारह के हाथ में एक, अब जो एक बचा वो लास्ट वाला डिजिट में पाँच एक छः लिख देंगे, इकसठ सौ पाँच हो जाता है। इस तरीक़ा से हम ग्यारह का मल्टीपल हमको सिखाना था, इस कारण से हम इस क्वेश्चन को हम लोग लेके आए हैं। तो ये सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपको ऑप्शन ग्यारह का मल्टीपल समझ में आया होगा। अगर कहीं भी डाउट हो किसी भी क्वेश्चन में तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसको फिर से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है कि ए दस दिन में करता है, बी पंद्रह दिन में पूरा करता है, दोनों साथ मिलकर कितने दिन में पूरा करेगा। तो ए दस दिन लिखेंगे, बी पंद्रह दिन लिखेंगे। अब देखिए एलसीएम निकालने के लिए आप दस पंद्रह करने लगते हैं, इसको ऐसे ऐसे करने लगते हैं, तो उस वैसे नहीं करना है, जो बड़ा वैल्यू होगा उसका मल्टीपल चेक कीजिए। जैसे पंद्रह लिखेंगे, पंद्रह पंद्रह एकम पंद्रह लिखेंगे तो दस से नहीं कटेगा, लेकिन पंद्रह को जैसे ही दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा तीस, जो कि दस से भी कट रहा है पंद्रह से भी कट रहा है। तो जैसे ही दूसरा मल्टीपल हम किए तो हमारा एलसीएम आ गया, तो एलसीएम आ गया तो ये हो जाएगा तीन और पंद्रह दूना के तीस, तो एफिशिएंसी ए का एफिशिएंसी तीन और बी का एफिशिएंसी टू, तो दोनों मिल के कितना दिन में करेगा, दोनों मिल के कितना पर करेंगे तीस डिवाइडेड बाई पाँच, पाँच छः का तीस, ये छः दिन में आंसर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। केवल एलसीएम आपको निकालने के लिए जो भी इसमें बड़ा वैल्यू होता है उसके मल्टीपल पे जाइए और मल्टीपल पे ऐसा मल्टीपल खोजिए कि जो दोनों से कट जाए, तो आपको वो वो चीज़ मिल जाएगा और वो एलसीएम मिल जाएगा। और एलसीएम मिलते ही आप एफिशिएंसी निकाल लेंगे और एफिशिएंसी नि, निकालने के बाद आप डायरेक्ट आपको आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, जो भी पूछे उसका आंसर निकाल सकते हैं। तो दो नंबर हो गया। तीसरे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है उसको थर्ड क्वेश्चन में देखिए, इसमें लिखा है ना कि एक विक्रय मूल्य को दोगुना करने पर लाभ तीन गुना हो जाता है, प्रतिशत लाभ बताना है आपको। तो विक्रय मूल्य है एस पी, एस पी बोलेंगे विक्रय मूल्य को, ठीक है। एस पी दोगुना कर देता है तो मतलब कि ट्वाइस ऑफ एस पी हो जाता है। सी पी पे कोई बात नहीं है, तो हमारे पास प्रॉफिट पहले पी था तो अब थ्री पी हो गया। यही चीज़ बोल रहा है कि जब एस पी को टू एस पी करते हैं तो जो प्रॉफिट पहले था वो थ्री पी हो जाता है। तो हम हम क्या लिखें, एस पी को टू एस पी किए प्रॉफिट थ्री पी हो जाए, एस पी एस पी बराबर टू एस पी किए तो प्रॉफिट थ्री पी हुआ ना। देखिए इसमें इधर उधर करने से अच्छा है आप देखिए टू एस पी, जब टू एस पी हो गया, जब एस पी का वैल्यू टू एस पी होगा तो इसका प्रॉफिट कैसे लिखेंगे, two S P two S P minus C P, C P तो कॉमन है, बराबर हो जाएगा। यहाँ जो प्रॉफिट होगा, जो पहले प्रॉफिट होता था उससे थ्री पी हो जाएगा, मतलब कि थ्री पी। अब पी बराबर क्या होता है, पी बराबर पी का वैल्यू क्या है, S P minus C P है ना भाई। जो पहले पी था, पी पी मतलब प्रॉफिट, प्रॉफिट क्या होता है, selling price minus cost price, S P मतलब सेलिंग प्राइस है, सी पी मतलब कॉस्ट प्राइस। तो एस पी माइनस सी पी और पी के जगह पर केवल आपको पुट कर देना है, तो क्या है एस पी माइनस सी पी। इसको ऐसे करना ज़रूरी है क्योंकि इससे गलत नहीं होगा आपको। Two S P minus C P बराबर three S P minus three C P. अब देखिए इसको केवल इधर लेके जाएंगे, इसको इधर लेके जाएंगे, इसको इधर लेके जाएंगे, तो तीन दो दो बच जाएगा, टू सी पी बराबर एस पी। तो हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगा, S C C P upon में एस पी मतलब कि वन बाई टू आ जाएगा। सी पी बराबर वो सी पी अपॉन में S P one by two आ जाएगा। अब प्रतिशत लाभ बताना है तो हम S P minus C P क्या हो जाएगा, S P minus C P one और सी पी नीचे वन इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा हंड्रेड परसेंट आपका आंसर सही हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन में आपको लगेगा कि इतना लिखना पड़ा, ये सब चीज़ करना पड़ा, लेकिन देखिए इस सब क्वेश्चन में अगर आप एक लाइन लिख पा रहे हैं तो आप इधर वाला कैलकुलेशन को एक सेकंड में कर सकते हैं, एक सेकंड मतलब इसको बहुत जल्दी कर सकते हैं। जब देखिए एस पी एस पी अगर हम इतना समझा रहे हैं तब लिख रहे हैं, इधर उधर करना है, केवल इस बराबर के इधर उधर करना है, कभी गलत नहीं होगा। आप किसी फार्मूला को यूज कर, क्योंकि आपको तो ये तो पता है ना प्रॉफिट बराबर क्या होता है, selling price minus cost price, और एस पी बराबर टू एस पी केवल करना है, इस तरीका से आपको कर लेना है। तो ये आपका आंसर सही हो जाएगा कितना, बी, सौ परसेंट आंसर हो जाएगा। चलिए चौथा क्वेश्चन, आप अंत तक बने रहिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अंत लास्ट वाला क्वेश्चन बहुत अच्छा अच्छा सीख के जाइएगा, बहुत अच्छा है। आज उस उस टाइप से क्वेश्चन बहुत आता है, उसको गलत नहीं कीजिएगा, तो लास्ट तक बने रहिए। तो देखिए चौथा क्वेश्चन क्या है कि श्याम जो है राम से सात वर्ष छोटा है और इसके आयु का अनुपात दिखा हुआ है श्याम और राम, मतलब सात इस टू नाइन दिया हुआ है, सात वर्ष छोटा है मतलब इसका डिफरेंस बराबर सात दिया हुआ है, तो एक बराबर क्या हो जाएगा सात बाई टू। अब सात बाई टू पर कि श्याम की आयु पूछ रहा था, श्याम की आयु क्या हो जाएगा सात इंटू सात बाई टू या उनचास बाई टू, उनचास बाई टू मतलब कि चौबीस पॉइंट पाँच आंसर हो जाएगा। ये रेशियो था और इसका डिफरेंस दिया हुआ है दो का वैल्यू सात, तो एक का वैल्यू निकालिए सात बाई टू, इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए सात बाई टू से, तो उनचास बाई टू हो गया। आपको राम का आयु पूछता तो क्या जाएगा नाइन इंटू सात बाई टू कर देते हैं, मतलब कि तिरसठ बाई टू, तिरसठ बाई टू का तो मतलब क्या हो जाएगा दो तिहाई छः, दो इकतीस दूना इकतीस पॉइंट पाँच, ये आपका आंसर सही हो जाएगा कितना चौबीस पॉइंट पाँच आपका आंसर सही हो जाएगा। चौथा पांचवा क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए आपको इस क्वेश्चन को करने में कितना समय लगता है, लिखा है कि एक दुकानदार एक रुपये में छः गुब्बारे खरीदता है और वह एक रुपये में कितने गुब्बारे बेचे के बीस परसेंट लाभ हो। तो देखिए इसको करने का दो मेथड है, आपको जो सही लगे वो करिए। देखिए एक फार्मूला से फार्मूला याद कर लीजिए, या तो फार्मूला से बनाइए या तो डायरेक्ट बनाइए। तो फार्मूला हम पहले बताते हैं फिर डायरेक्ट बताते हैं, मतलब कि जो कंसेप्ट है उसको सिखाते हैं। तो देखिए आप फार्मूला क्या है, प्राइस लिखिए, प्राइस ओल्ड अपॉन में quantity old into required S P percent upon में given S P percent equal to price new अपॉन में क्वांटिटी न्यू, ऐसे बताना। अब देखो प्राइस ओल्ड मतलब कि प्राइस ओल्ड एक रुपया और क्वांटिटी मतलब कि छः, और रिक्वायर्ड एसपी मतलब बीस परसेंट लाभ कमाना है तो एक सौ बीस परसेंट लिखेंगे। और गिवन एसपी परसेंट नहीं, अगर इसमें कुछ दिया हुआ है तो यहाँ पे गिवन एसपी परसेंट हंड्रेड लिखेंगे। इक्वल टू प्राइस न्यू क्या है वन, और क्वांटिटी हमको फाइंड करना है। अब देखिए इसको काटिएगा, छः दूना के बारह, दो पचे दस, मतलब कि एक्स बराबर पाँच आपको आंसर आ जाएगा। अब इस वाले मेथड में है क्या कि आपको अगर ये वाला फार्मूला याद है तो वैल्यू पुट कीजिए, आंसर आ जाएगा। तो ये आपको याद है तो तभी बनेगा कि अगर आपको ये पूरा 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 क्या बोलते हैं फार्मूला याद है तो बनेगा, लेकिन फार्मूला याद नहीं रहा तो अब हम लोग क्या करेंगे। तो चलिए उसको भी सीखते हैं। अब इसको नोट्स नोट कर लीजिए इसको। अब हम इसको मिटाते हैं, ठीक, नोट कर लिए होंगे। तो देखिए अब इसमें क्या है, सीपी क्या है एक रुपया, गुब्बारा है छः ठो, क्वांटिटी है छः गो, एक रुपया क्वांटिटी है छः गो, तो इस सीपी एक रुपया, तो एक एक गुब्बारे का सीपी क्या हो जाएगा, एक गुब्बारे का सीपी क्या हो जाएगा वन बाई सिक्स रुपया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब बोल रहा है कि एक रुपया में कितने गुब्बारा बेचा, अब एस पी बराबर है एक रुपया। अब हमें क्वांटिटी नहीं पता, हम मान लेते हैं कि एक्स है। अब हमको निकालना है, अगर अगर एक रुपया है एस पी, लाभ है प्रॉफिट है बीस परसेंट, बीस परसेंट, तो इसको हम क्या लिखेंगे वन बाई पाँच। ऊपर वाला क्या हो जाएगा प्रॉफिट, नीचे वाला हो जाता है क्या होता है सीपी, सीपी पे ही काउंट होता है तो सीपी होता है। तो सीपी बराबर क्या होता है, इस तरीके से हम लोग कैसे निकालते हैं, अगर आपके पास अगर ऐसा रहे तो इसका वैल्यू क्या हो जाता है, ये सीपी प्लस प्रॉफिट बराबर एसपी होता है। तो सीपी प्लस प्रॉफिट मतलब पाँच एक छः रेशियो से बना रहे हैं, छः बराबर एक रुपया दिया हुआ है, ये एसपी का वैल्यू नीचे वाला से निकाल, सीपी का वैल्यू निकाला है, तो एक का वैल्यू क्या हो जाएगा वन बाई सिक्स, तो नीचे वाला सीपी का वैल्यू क्या हो जाता है पाँच इंटू वन बाई सिक्स, पाँच इंटू वन बाई सिक्स, तो क्या हो जाएगा पाँच बाई छः, मतलब सीपी बराबर हो जाएगा तुम्हारे पास पाँच बाई छः। तो एस पी वन और सी पी बराबर हो जाएगा पाँच बाई छः। तो एक्स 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 गुब्बारा था, तो एक गुब्बारा का एक गुब्बारा का सीपी क्या हो जाएगा पाँच बाई छः अपॉन में एक्स, मतलब कि सिक्स एक्स, ये वैल्यू होगा ना, ए सी पी और ये यहाँ पे ये भी सी पी है, तो एक ही क्वेश्चन है उसमें अलग अलग सी पी नहीं हो सकता, तो इन दोनों सी पी को आपस में बराबर कर देंगे, वन बाई सिक्स बराबर फाइव बाई सिक्स एक्स, ये छः से छः कटा, एक्स बराबर पाँच, ये आपका आंसर हो जाएगा। सी पी केवल इसमें बराबर करना था।
अगर आपको इस समझ में नहीं आया फिर से देखिए हम समझाते हैं इसको, समझिए इसको बहुत अच्छे से समझिए, ये बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन। देखिए पहले एक चीज़ समझिए कि अगर प्रॉफिट परसेंट बीस परसेंट है तो बीस परसेंट प्रॉफिट परसेंट है, इसको रेशियो में वन बाई पाँच लिखेंगे। नीचे वाला सीपी होता है, ऊपर सीपी हो जाएगा क्योंकि प्रॉफिट सीपी पे काउंट होता है, ऊपर वाला प्रॉफिट हो जाता है। तो अगर हम रेशियो में अगर हम बात करते हैं, हमारे पास एसपी का वैल्यू एक दिया हुआ है, एक रुपया दिया हुआ है, तो एसपी बराबर वन, तो एसपी इन रेशियो से कैसे निकालेंगे, सीपी प्लस पी से निकाल लेंगे, मतलब कि पाँच एक छः, छः बराबर एक, तो एक बराबर क्या हो जाएगा वन बाई सिक्स। अब वन बाई सिक्स का वैल्यू अगर अगर हमको प्रॉफिट निकालना रहता है इसमें तो one into one by six कर देते हैं। हमको सीपी निकालना है तो सीपी बराबर क्या हो जाएगा पाँच इंटू वन बाई सिक्स, तो क्या हो जाएगा पाँच बाई छः। पाँच बाई छः इसका एस पी एक रुपया नीचे वाले केस में, फर्स्ट केस ऊपर वाला नहीं करना है, केस वन है केस टू है। केस टू में क्या है कि सी पी हमारे पास क्या हो जाएगा पाँच बाई छः रुपया हो गया, और हमारे पास क्वांटिटी है एक्स, तो एक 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 गुब्बारे का वैल्यू क्या हो जाएगा इस वाले नीचे वाले सेकंड केस में एक गुब्बारे का, जैसे वहाँ छः था तो एक गुब्बारे का वैल्यू क्या हो जाता है वन बाई सिक्स रुपया। तो वैसे ही अगर पाँच बाई छः रुपये सी पी है एक्स गुब्बारे का, तो एक गुब्बारे का वैल्यू क्या हो जाएगा पाँच बाई छः और डिवाइडेड बाई एक्स, तो फाइव फाइव बाई सिक्स अपन में एक्स। अब इसका वैल्यू अगर हम करेंगे सी पी दोनों समय, यहाँ अगर सी पी बराबर दोनों जगह बराबर होगा क्योंकि सी पी हर जगह सेम होगा, क्वेश्चन में सी पी तो अलग अलग होगा नहीं, तो फर्स्ट सी पी क्या है वन बाई सिक्स और नीचे वाला सेकंड केस केस में सी पी क्या है फाइव बाई सिक्स एक्स। अब देखिए छः से छः का कटा, एक्स बराबर पाँच आंसर हो गया। होप सो आपको समझ में आया, आया होगा इस इस तरीक़ा से। अगर आ, आपको नहीं समझ में आया तो फिर कमेंट कीजिएगा, फिर हम इसको डिस्कस कर लेंगे, और और डिस्कस करना होगा तो बताइएगा और डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही, आज का इतना ही हम लोग सॉल्व करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमें लाइक करें और सब्सक्राइब करें। देखिए केवल हम, मेरा मोटिव है केवल आपको टाइम सेव कराना, ठीक है। आप अगर अच्छा लगे तो हमें लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.